How to choose the best domain name. सभी के दिमाग में ये क्वेश्चन आता है जब भी कोई वेबसाइट या ब्लॉग स्टार्ट करने जा रहा होता है, और आना भी चाहिए। अगर ये क्वेश्चन दिमाग में नहीं आता है तो फ्यूचर में बहुत सी प्रॉब्लम्स आ जाती है। तो इसी के ऊपर मैं एक वीडियो लेकर आया हूँ कि आपको Domain Name selection के टाइम में किन किन बातों का ध्यान रखना होता है ताकि फ्यूचर में आपको कोई इशू ना आए। क्योंकि ऐसे ऐसे भी केसेस देखे हैं मैंने जिसमें Domain Name बंद करना पड़ता है, इवन वेबसाइट ग्रो हो चुकी है, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखो जब भी आप Domain Name का सिलेक्शन करते हो, इसीलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत काम की है। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं बता देता हूँ Domain Name होता क्या है। जैसे आपके घर का एक एड्रेस होता है, ठीक है, उसी तरह से इंटरनेट के ऊपर आपकी वेबसाइट का, आपके ब्लॉग का एक एड्रेस होता है, उसको हम बोलते हैं Domain Name. जैसे कि मेरा यहाँ पे है SEOVikash dot com, तो ये मेरा ऑनलाइन एक एड्रेस है मेरे ब्लॉग का, मेरे वेबसाइट का, ठीक है। जब भी मैं SEOVikash dot com को ब्राउज़र के अंदर डालूंगा तो मेरी वेबसाइट ओपन होगी, ठीक है, और किसी वेबसाइट पे मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि ये मेरा एक पर्टिकुलर यूनिक एड्रेस है। इस वीडियो के एंड में मैं प्रैक्टिकली आपको यहाँ पे कुछ टिप्स देने वाला हूँ जिन्हें आपको फॉलो करना चाहिए Domain Name को रजिस्टर करने से पहले। तो मेक श्योर आप ये कर लो कि इस वीडियो को पूरा देखना, वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होने वाली है, लेकिन वीडियो को ध्यान से देखना। सो यहाँ सबसे पहले आता है कि जब भी आप वेबसाइट ले रहे हो तो आप ट्राई करें .com डोमेन लें। जैसे मेरा है SEOVikash dot com। अब एक्चुअली में क्या होता है, ये ऐसा कोई रैंकिंग फैक्टर नहीं है कि भैया .com लोगे तो आपकी रैंक करेगी, बट ये मोस्ट कॉमनली जितने भी इंटरनेट यूज़र्स होते हैं वो ये समझते हैं कि कोई भी वेबसाइट होती है वो .com से एंड होती है, ठीक है ना। जैसे SEOVikash dot com तो ऐसा दिमाग में आता है, ऐसी एक साइकोलॉजी है कि ये वेबसाइट है, ये Domain Name है, ओके। सो यही एक मेन रीज़न है .com लेने का। अगर आप इंडिया टारगेट करते हो तो .in भी ले सकते हो, बट मैं प्रीफर यही करूँगा कि आप .com लें ताकि आप किसी को भी टारगेट कर सकते हैं। डॉट इन लेने पे क्या होगा कि ऐसा लगता है कि आप सिर्फ इंडिया को टारगेट कर रहे हैं, डॉट यू एस ले रहे हैं, डॉट सी ए ले रहे हैं, डॉट यू के ले रहे हैं, तो उससे पता चलता है कि आप एक पर्टिकुलर कंट्री को ही टारगेट कर रहे हैं। तो सबसे अच्छा होता है भाई .com ले लो, फ्यूचर में जिस भी कंट्री को आपको टारगेट करना हो उसके हिसाब से आप कंटेंट वहाँ पे पब्लिश कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैं देता हूँ, जैसे यहाँ पे स्टाइलिश ट्रेंड डॉट कॉम है, ठीक है, तो ये थोड़ा यूनिक लग रहा है। अब यहाँ जितने भी मैं डोमेन वगैरह यहाँ यूज़ करूँगा ये सिर्फ एग्जाम्पल के लिए लिए हुए हैं मैंने। Stylish trends dot net, stylish trends dot biz, तो ये थोड़ा सा है ना, मतलब कि आ, है, ये भी चलता है, ऐसा बात नहीं है, लेकिन मोस्ट कॉमन .com होता है। सो मैं प्रेफर करता हूँ कि भाई आप .com लो, ठीक है। यूज़ Keywords, अगर आप कोई नीच बेस्ड blogging करने जा रहे हो तो मेक श्योर आप ये करो कि आपके निश से रिलेटेड कोई ना कोई कीवर्ड उसके अंदर होना चाहिए, सो that आप आपकी वेबसाइट ये शो कर सके कि भाई हम इस निश में कंटेंट प्रोवाइड करते हैं, सॉल्यूशंस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। इसका जो पीडीएफ है वो मैं अपने टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, तो मैं आपको पर्सनली भी ये सेंड कर दूंगा, ठीक है।
इसके बाद आता है यहाँ पे कीप it short. आपको Domain Name Short रखना है। Short मतलब कि जैसे यहाँ पे travel is dot com लिखा है तो ये थोड़ा सा ईजी टू रिमेंबर है। अगर मैं किसी को शेयर करना चाहूँ तो उसको बोल सकता हूँ ट्रेवल is dot com पे चले जाओ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अब देखो, यहाँ पे इतना बड़ा डोमेन है कि adventurous travel experience dot com, तो ये बहुत ज़्यादा बड़ा डोमेन है, तो इसको ईजी रिमेंबर करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर मैं शेयर कर रहा हूँ, टाइप कर रहा हूँ तो भी वो पॉसिबल नहीं हो पाता, इतना बड़ा कोई ध्यान नहीं देता है, ठीक है। उसके बाद आता है कि make it easy to spell, मतलब उसको स्पेल करना ईजी रहे। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है easy recipe ideas dot com, तो मैं इसको ईजिली टाइप कर सकता हूँ, स्पेल कर सकता हूँ। बट अगर मैं देखूँ यहाँ पे ई जेड वाई रेसिपी फिर आइडियाज़ डॉट कॉम कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैंने ईजी की स्पेलिंग ई जेड वाई रख दिया है, ठीक है ना। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। अगर आप Domain Name ले रहे हैं तो क्लियर टू कट होना चाहिए, ताकि वो आप स्पेल ईजिली कर पाए। इसके बाद आता है उसको यूनिक बनाना है। यूनिक बनाने का मतलब ये होता है, जैसे यहाँ पे एग्जांपल मैं ले रहा हूँ online shopping deals dot com और एक है बार्गेन बडी डॉट कॉम। मुझे एक वेबसाइट स्टार्ट करनी है, ठीक है, और जिस पर मैं शॉपिंग डील्स वगैरह देता हूँ, तो यूनिक कैसे होगा वो? अब मैं मान लो online shopping deals dot com को ख़रीद लेता हूँ, तो फ्यूचर में क्या होगा, जब भी मेरे विजिटर्स मेरी वेबसाइट सर्च करेंगे ऑनलाइन शॉपिंग डील्स, तो वहाँ पे ना बड़ी वेबसाइट्स रैंक कर जाएंगी, ठीक है ना। जैसे अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, बहुत बहुत बड़ी बड़ी हाई अथॉरिटी वाली वेबसाइट्स रैंक करने लग जाएगी और मेरा ये डोमेन जो है वो रैंक नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उन कीवर्ड को ही हाई अथॉरिटी वेबसाइट्स टारगेट कर रही हैं और आपकी वेबसाइट उस टाइम नहीं होंगी, नहीं होगी तो उसको रैंक करवाना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो ये यूनिक नहीं हो। अब जैसे बार्गेन बडी डॉट कॉम, तो यार इसके अंदर देखो बार्गेन से मतलब समझ में आ रहा है थोड़ा सा डील्स वगैरह से रिलेटेड है, ठीक है। बडी डॉट कॉम थोड़ा easy to you know remember भी है, ये मेमोरेबल है, इसको आप याद रख सकते हो। और दूसरी चीज़ ये है कि जब भी बार्गेन बडी कोई सर्च करेगा तो आपका ये Domain Name यूनिक होगा, ठीक है ना। अब लास्ट में मैं आपके साथ ये शेयर करूंगा कि कैसे हम पता करेंगे कि ये यूनिक है कि नहीं है, ठीक है। तो बार्गेन बडी डॉट कॉम, दूसरी वेबसाइट्स को क्या पड़ी है, वो बार्गेन बडी लिख के फिर उसको टारगेट करेंगे, ठीक है ना। तो वो जब टारगेट नहीं करेंगे तो कोई जब सर्च करेगा बार्गेन बडी डॉट कॉम तो आपकी वेबसाइट रैंक करेगी। इसका मतलब ये हुआ कि वो यूनिक है, ठीक है। इसके बाद आता है Avoid Hyphens. आपको हाइफन्स अपने Domain Name में नहीं लेना है, ठीक है ना। यहाँ पे एग्जाम्पल है, ये इस तरह की भी Domain Name आप ले सकते हो, इसको अवॉइड करें। इसके बाद आता है कि आपके जो Double Letters, ऐसे वेबसाइट कभी मत लें जिसमें आप है ना डबल लेटर्स को यूज़ कर रहे हैं। जैसे मैं मान के चलता हूँ फ्रूट बास्केट डॉट कॉम आपको चाहिए और आप लेने गए, वो अवेलेबल नहीं है, तो आपने सोचा लाओ मैं फ्रूट बास्केट डबल के लगा के और ले लेता हूँ, तो वो तो मिल जाएगा आपको, ठीक है। बट ये फ्यूचर में जाके अगर आप इस पर काम कर रहे हो, ठीक है ना, और ये वेबसाइट ऑलरेडी मान लो किसी की है या नहीं है, ठीक है, तो जब भी कोई सर्च करेगा फ्रूट बास्केट तो ये वेबसाइट रैंक करने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, ठीक है ना, और इसके कम रहेंगे। तो एसईओ पर्पस से भी देखा जाए तो हमेशा हमें ये अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। अब कोई बोलेगा कि नहीं अगर मैं इस वेबसाइट को खरीद के रैंक करवा दूंगा, वो एक्सेप्शनल केसेस में हो जाएगा, ठीक है, बट रिकमेंड यही करूँगा कि भाई कभी भी ऐसे Domain Name मत लो जिसमें आप है ना डबल लेटर वगैरह लगा के उसको ले खरीद ले रहे हो, फिर उसके ऊपर काम कर रहे हो, ठीक है। इसके बाद प्लान फॉर ग्रोथ, आपका Domain Name ऐसा होना चाहिए जिसमें आप फ्यूचर में उसको थोड़ा सा टॉपिक्स को बढ़ा सकते, ठीक है ना। मतलब कि आप एक निश को कवर कर रहे हैं, आपकी वेबसाइट ग्रो करी तो उसी से रिलेटेड, उसी निश से जस्ट टच में जो भी टॉपिक्स हैं उनको भी आप कवर कर। फिर आप अपना रिसर्च करो भाई, रिसर्च करते टाइम ये ध्यान रखो कि किसी का ट्रेडमार्क नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, किसी की वेबसाइट ऑलरेडी यूज़ नहीं होनी चाहिए। अब जैसे टेक ट्रेंड्स है, मान लो सपोज करके यहाँ पे मान के चलता हूँ कि आपने ये बाय कर लिया और ये टेक ट्रेंड्स किसी का ट्रेडमार्क है, तो आपको क्या होगा, वो आगे से एक नोटिस आएगा और उसकी वजह से आपको अपनी वेबसाइट बंद करनी पड़ेगी। तो इन सब चीज़ों का अगर ध्यान नहीं रखोगे आप तो प्रॉब्लम्स आगे होने वाली है। और अगर मान लो आपने रिसर्च अच्छे से किया, सब कुछ सारे रूल्स वगैरह फॉलो किया और आपको Domain Name आपका मिल गया, तो आपको क्या करना है कि उसको रजिस्टर कर लेना, बिना पब्लिक में शेयर किए पहले उसको रजिस्टर करो, उसके सोशल मीडिया है जितने उनको सबको आप एक्वायर करो सोशल मीडिया हैंडल, और उसके बाद ही उसे पब्लिक करो, लोगों के साथ शेयर करो, ठीक है ना। सो अभी मैं आपको यहाँ पे वीडियो थोड़ा पॉज करता हूँ, उसके बाद मैं बताऊँगा कि कैसे हम Domain Name प्रैक्टिकली गूगल पे सर्च करके ले सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूंगा कि अगर आपको blogging से रिलेटेड ट्रेनिंग चाहिए, blogging सीखना है, एसईओ सीखना है, तो हमारा एक प्रोग्राम होता है थर्टी डेज़ का लाइव है, मतलब वन ऑन वन रहता है, आप और मैं सिर्फ दो लोग होते हैं, जहाँ पे मैं आपको सारी प्रैक्टिकली चीज़ें शेयर करता हूँ, ठीक है ना। ये सारी चीज़ आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरे इंस्टाग्राम SEO Vikas पर मुझे मैसेज कर सकते हैं, हम वहाँ पे फर्दर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। ये मेरे सोशल मीडिया लिंक्स हैं। सो अब यहाँ पे हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि कैसे एक Domain Name choose करना चाहिए और कौन सा Domain Name बेस्ट होता है। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि हमारी निश है जो कि होम बेस्ड निश है, होम से related tips and guide share करती है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा, मेरे दिमाग में एक डोमेन है, आ, मैं डालूंगा बड़ी होम टिप्स, ठीक है। अब मैंने ये Domain Name इसको मैं choose करना चाहता हूँ तो मैंने इसको शेयर कर दिया। अब Domain Name हमेशा होता है उसमें स्पेस नहीं होता है, तो हम क्या करेंगे, इसमें से स्पेस हटा देंगे एक बार के लिए। स्पेस हटाने के बाद हम यहाँ पे करेंगे इन्वर्टेड कोमा। इन्वर्टेड कोमा से लगाने से क्या होता है, जहाँ जहाँ पे भी ये यूज़ हो रहा होगा जिसके टाइटल वगैरह में, तो ये हमको वो वेबसाइट्स ला के दे देगा। तो यहाँ पे हमने क्लिक किया, अच्छा अब यहाँ पे हमें कोई भी सर्च नहीं मिला, यहाँ पे ज़ीरो रिजल्ट्स मिला। मतलब अगर हम बडी होम टिप्स को ले लेते हैं तो एक मात्र हम ही ऐसे होंगे जो इसके ऊपर आ, अपना टाइटल बनाएंगे, आर्टिकल लिखेंगे, तो हमारी वेबसाइट अगर कोई सर्च करता है बडी होम टिप्स तो रैंक कर जाएगी, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पे मैं एक बार स्पेस भी हटा के देख लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही मैंने, अगर कोई आपकी वेबसाइट ऐसे भी तो सर्च कर सकता है बडी होम टिप्स, तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, no results found for buddy home tips. यहाँ पे आपको गूगल हाईलाइट कर रहा है, ठीक है, कि यहाँ पे ऐसा कोई रिजल्ट हमें मिला ही नहीं है। तो अगर ऐसा रिजल्ट नहीं मिला है इसका मतलब ये यूनिक है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे भाई, अब इसको चेक करने वाले हैं।
ठीक है, कि क्या हमको ये मिल सकता है। तो इसको मैंने कॉपी कर लिया, गो डैडी पे जाना है, ठीक है, यहाँ पे ये वेबसाइट आ गई, यहाँ पे हमने एंटर किया, ओके। सो यहाँ पे एक रुपये में मिल रही है, <laughs> ठीक है ना। Buddy home tips exact match आपको मिल गया। तो अब यहाँ पे डोमेन हमको मिल गया है, ठीक है ना। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ये भी हम चेक करेंगे कि पहले किसी ने रजिस्टर वगैरह तो नहीं किया था इसको, ठीक है। तो उसके लिए हम जाएंगे वेब आर्काइव, ठीक है। सर्च करने के बाद आप यहाँ पे देखोगे एक ये वेब आर्काइव है, ठीक है, वेबसाइट है web archive dot O R G या फिर इंटरनेट डॉट आर्काइव करके होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये बॉक्स में आपको वेबसाइट डालनी है, यहाँ पे मैं जूम करके दिखा देता हूँ। ये बडी होम टिप्स मैंने डाल दिया। इसके बाद यहाँ पे अपने को क्या गो पे क्लिक, ठीक है ना। अब जैसे ही मैंने यहाँ पे डाला बडी होम टिप्स, ठीक है, यहाँ पे दिखा रहा है कि the way back machine has not archive that U R L, मतलब इससे पहले ये रजिस्टर नहीं हुआ है, मतलब ये यूनिक है। सो आप इस तरह की Domain Name को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि भाई Domain Name का सिलेक्शन कैसे किया जाता है। और ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। Domain Name लेने में आपको कोई परेशानी हो रही है तब भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। blogging सीखना है, वेबसाइट से रिलेटेड कोई भी इशू है, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं on Instagram. So I hope अब आप अपना Domain Name लेने जा रहे हैं तो आपको बेस्ट Domain Name मिलेगा। And thank you so much for watching this video.